जय हो karauli_sarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो शिव शक्ति दरबार की। बोलो राधा रमन हरि बोल। मेरा नाम हर्षिता गोला है और आज जो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, बहुत सारे लोगों के ना ऐसे कमेंट्स आते हैं, अरे इतना सारा पैसा है, इतने में तो ये, इतने में तो वो, मतलब बहुत सारे लोग ना पैसे को लेकर के वो हो जाते हैं, ठीक है। तो मतलब ठीक है, सबका इंडिविजुअल, सबका अपना कंसर्न है और मोस्टली लोगों की यही परेशानी है कि हाँ उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, बट वो लोग फिर भी दरबार की प्रोसेस करते हैं और बहुत सारे लोग नहीं कर पाते हैं ना, तो वो लोग यही कहते हैं कि वो पैसे को देखते हैं। बट मैंने जितना जाना है और मेरे केस में भी यही हुआ था कि जब आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती और आप दरबार की प्रोसेस करने के लिए आतुर रहते हैं, आपको होता है कि नहीं हमें करनी है प्रोसेस दरबार की, वो बाबा से प्रार्थना करते हैं कि बाबा बस कैसे भी करवा दो, ठीक है, तो उनके लिए ना कैसे ना कैसे पैसे का अरेंजमेंट हो ही जाता है, ठीक है। तो क्योंकि बाबा तो सब करवा देते हैं, बस आपको बाबा से कहने भर की देर होती है। अभी मैं जैसे एक बता रही हूँ, एक अंकल का ना कमेंट आता था, उनको न्यूरो की कुछ प्रॉब्लम थी करके, तो उनके डीएनए में उनको तीन लोग रखने थे, तो फिर वो मतलब कमेंट के थ्रू मैं सभी के कमेंट के रिप्लाई करती हूँ, चाहे थोड़ा देर से करूँ जल्दी करूँ, मतलब टाइम के अकॉर्डिंग करती हूँ ना, जब मेरे पास समय रहता है तो। तो उनके ना अंकल के आते रहते थे कि माँ बाबा प्लीज़ मुझे इस लायक बनाओ कि मैं दरबार की प्रोसेस कर सकूँ, और जैसे भी जो भी होता था कि मतलब उनकी डीपी से पता चल जाता था, यूट्यूब की डीपी से, कि हाँ ये अंकल काफ़ी बूढ़े हैं करके, लेकिन वो फिर भी कमेंट करते थे, जो भी पूछते थे मैं उन्हें बताती थी। एक बार उन्हें पता नहीं था कि कैसे किया, तो मैं ना नॉर्मली लोगों को बोल देती हूँ कि प्लीज़ आप, अ, इस चैनल पर वीडियोज़ डली हुई हैं, आप उनको देख लें, या वीडियो के लिंक दे देती हूँ, कुछ ना कुछ उनको पहुँचा देती हूँ कि हाँ आप इधर ही जा कर के वीडियो देख लें, आपको सारा खर्चा पता चल जाएगा। बट मैंने ना उनको अंकल का न-, नौ हवन की जो था, मैंने उनको वो बताया कि हाँ आपका टोटल टोटल तीन लग लोग हैं, तो आपके इतने इतने रुपए लग जाएंगे ऐसे करके। अभी कुछ दिन पहले उनका, अ, कमेंट आता है कि बेटा आज मेरा वन डे हवन हो गया है, ऐसे वैसे करके। फिर उनका वन डे के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन था, तो मुझे इतनी खुशी हुई कि जहां इनके नौ हवन वाली प्रोसेस नहीं हो पा रही थी, आज इनका वन डे हवन हो गया। आप समझे होंगे कि ये खुशी शायद मैं ही समझ सकती हूँ या ये बात सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ, बट उस इंसान का मैंने अपने सामने देखा कि कहाँ वो अंकल नौ हवन कर पाने की स्थिति में नहीं थे और आज उनका वन डे हवन हुआ है और वो एकदम स्वस्थ हो, हो चुके हैं, ठीक है। और अगर डॉक्टर कोई पीड़ित है, किसी को कोई परेशानी है और वो डॉक्टर के जा रहा है, तो डॉक्टर से तो हम नहीं कहते ना कि इतने रुपए क्यों ले रहे हो या कम कर दो या ऐसे और वैसे इतनी फ़ीस क्यों है, तब तो हम वहाँ जितनी फ़ीस होती है वहाँ दे के भी आते हैं फ़ीस, और जितना वो चेकअप वेकअप सब सारी चीज़ें सब करवाते हैं, वहाँ क्यों नहीं हम कुछ नहीं करते। यहाँ तो आपकी सारा पीढ़ियों का दुख ख़त्म होना है, आपकी आने वाली जीवन सुधर जाना है, सारी चीज़ें अच्छी हो जानी है, तब हम यहाँ पर डाउट करते हैं। और जब हम डाउट से कोई चीज़ करते हैं तो कहाँ ही चीज़ें अच्छी होनी है, आप खुद सोचें, ठीक है। मेरा बस आप लोगों को एक ही सजेशन है, कोई बात नहीं, नहीं हो रही आर्थिक स्थिति अच्छी, नहीं कर पा रहे आप, मतलब जुटा नहीं पा रहे रुपए दरबार की कोई भी एक विधि अपनाने के लिए, और आप इतना दूर रहते हैं कि आप आकर के नमन विधि भी नहीं कर सकते दरबार आकर के कि, कि शनिवार सात अमावस्या, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप नॉर्मली घर पर रह कर के रूद्राभिषेक देखें, ठीक है, जो सुबह को तीन पैंतालीस के आसपास स्टार्ट होता है अर्ली मॉर्निंग में, ठीक है, रूद्राभिषेक देखें। सुबह को जो सात बजे आरती आती है बाबा की वो देखें, साढ़े सात बजे माँ की आरती आती है वो देखें, ठीक है। दिन भर जो चिकित्सा चल रही होती है अगर आपके पास समय है तो वो देख लें, नहीं समय तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शाम को आरती होती है, शाम को वो आरती देखें, ठीक है, हो गया। आप डेली डेली बस ये करते चले चले जाएं। शनिवार का हवन आता है वो देखें, अगर लाइव हवन नहीं देख पा रहे, वैसे तो लाइव ही देखने की कोशिश करें, बाई चांस आप लाइव हवन नहीं देख पाए तो शनिवार की रात को वो हवन देख लें चला करके, ठीक है। उस कुछ रहता है तो फिर वो आपको मिल जाएगी उससे एनर्जी, ठीक है, क्योंकि जो दरबार में जहाँ पर हवन हुआ होता है जिस हवन कुंड में, तो वहाँ पर वो अग्नि उसमें तभी भी रहती है कुछ समय तक। तो जब तक उस अग्नि का प्रभाव रहेगा तब तक जो हवन डला है इंटरनेट पर, उस चैनल पर, दरबार के चैनल पर, उसका भी प्रभाव रहेगा, ठीक है। तो शनिवार का हवन देखें, अमावस्या का हवन आता है अमावस्या का हवन देखें, ठीक है, और पूर्णिमा का हवन आता है वो देखें। अब इतनी सारी चीज़ें हैं, जब आप ये देखते करते चले जाएंगे ना, मैं सही बता रही हूँ आपको, इतना रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। और जब रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा आपके काम भी बनने लगेंगे। जब आपके काम बनने लगेंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति खुद ही अच्छी हो जाएगी कि भाई हाँ, आप दरबार की कोई भी एक विधि अपना करके अपनी सारी चीज़ें अच्छी कर सकें, ठीक है। और मैं इसके साथ ही अभी माइंड में कुछ और भी आई चीज़ें, लोग आ, मैंने कुछ ना videos डाली हैं कि नमन विधि कैसे करें, घर पर बाबा का नमन कैसे करें, मतलब कुछ नमन से रिलेटेड डाला है कि घर से नमन कैसे करें करके। तो ना आप चाहें तो उन videos में जा कर के देख सकते हैं, लोगों ने उसके नीचे कमेंट भी करे हैं कि हाँ, सिर्फ बाबा का घर से नमन करने पर आज हमारी जॉब भी लग गई है, हम एकदम स्वस्थ हैं। किसी के ऐसे ऐसे भी कमेंट आए थे कि लॉकडाउन के टाइम से हम बिस्तर में पड़े हुए थे, मतलब हम बिस्तर से उठ भी नहीं पाते थे, लेकिन आज सिर्फ घर पर नमन करने से, हम अभी तक दरबार नहीं आए, सिर्फ घर पर नमन करने से हमारी आर्थिक स्थिति भी अच्छी हो गई है, हम एकदम स्वस्थ भी हो गए हैं, हमारी जॉब भी लग गई है, ठीक है। लोगों के इतने इतने अच्छे भी कमेंट्स आए हैं, ठीक है। माना अभी ये चैनल ज़्यादा लोगों तक नहीं पहुंचा है, ठीक है, लेकिन जितने भी लोगों तक पहुंचा है वो लोग अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, अपने अनुभव शेयर करते हैं, ठीक है। तो एटलीस्ट मैं ये बोलूँगी आप एक महीने से पूरी श्रद्धा से जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं, रूद्राभिषेक, आरती दोनों टाइम की, शनिवार का हवन, अमावस्या का हवन और पूर्णिमा का हवन, ये ज़रूर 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 देखें। आप एक महीने तक करें तो सही, आप में ज़रूर आपको कुछ ना कुछ अनुभव ज़रूर होगा। क्योंकि जब आप इस लॉजिक को समझ जाएंगे ना, क्या निगेटिविटी और क्या पॉजिटिविटी, कैसे निक-, निकलती है निगेटिविटी, कैसे आती है पॉजिटिविटी दरबार की ये चीज़ें देखने पर, तो आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी, ठीक है। तब ना आप छोड़ेंगे नहीं, नहीं यार आरती देखनी है, कोई नहीं, चलो आप लाइव आरती नहीं देख पाए तो बाद में देख लें, कुछ समय बाद देख लें, लेकिन देखें ज़रूर। माँ बाबा से माफ़ी मांग लें कि माँ बाबा हम इस इस वजह से लाइव नहीं देख पाए, प्लीज़ आप इस आरती का पूरा पूरा फल हमें प्रदान कर दो। जब आपके अच्छे भाव होंगे ना तो माँ बाबा सिर्फ भाव के भूखे हैं और कुछ नहीं है। जितने अच्छे हम सबके भाव होंगे माँ बाबा उतनी ही ज़्यादा क्लोज़ हमारे होंगे, ठीक है। मेरे हिसाब से मैं जितना आपको समझा सकती थी मैंने समझा दिया। जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं हम बहुत गरीब हैं, हमारे पास ये नहीं है, मैं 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 बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ यार आपकी परेशानी। मैंने भी बहुत गंदा गंदा समय देखा है, तो मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ आपकी परेशानी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस मैं यही बोलूँगी कि आप घर से अपना करें, ठीक है। आप जब घर से ये सारी चीज़ें करेंगे ना तो ज़रूर होगा। मैं आपकी परेशानी बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ, इसलिए मैं नमन पर ज़्यादा से ज़्यादा videos डालती हूँ कि भाई सबकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएँ जल्दी से जल्दी। जब जितनी जल्दी परेशानियाँ ख़त्म होंगी लोग उतना अच्छे से खुश रहेंगे, लोग जितना अच्छे से खुश रहेंगे इस एनवायरनमेंट में उतनी खुशियाँ होंगी, मतलब अच्छा अच्छा सब जगह देखने को मिलेगा। दुख किसी से नहीं देखा जाता, ना मुझसे ना किसी और से, ठीक है। तो सब जगह बस सुख ही सुख रहेगा, बहुत अच्छा हो जाएगा सब कुछ। आप थोड़ा सा विश्वास रखें, माँ बाबा से माफ़ी मांगें यदि कभी कुछ गलत बोला है अनजाने में, है ना, कि माँ बाबा I am sorry, मुझे बिल्कुल नहीं पता था। पता है हवन करने वाले तक को भी नमन की ज़रूरत पड़ती है। भले किसी ने कितने ही वन डे हवन कर लिया लेकिन बाद में चल के उसके अंदर श्रद्धा ही नहीं है तो उसको कुछ फल मिलना भी नहीं है। फल इन द सेंस कि वो फिर ऐसी लाइक हाँ ठीक है वन डे हवन कर लिया, उसकी सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो गई, बट वो कोई श्रद्धा भाव ही नहीं रख रहा है, कोई लगाव ही नहीं दरबार के प्रति रख रहा है कि जिसने दरबार ने इतना सब कुछ कर दिया, उसको ठीक कर दिया, वो फिर भी ना शुक्रा है, ठीक है, कोई शुक्रगुजार नहीं है, कोई शुक्र अदा नहीं कर रहा है, तो फिर ऐसे को तो सभी हटाते हैं ना। तो ऐस हर विधि जिसने भी विधियाँ की हैं, वन डे हवन विधि, नौ हवन विधि, जिसने भी विधियाँ की हैं उसे भी नमन की ज़रूरत पड़ती है। नमन में वो शक्ति है जो हवन में भी नहीं है।
ठीक है? तो प्लीज़ आप लोग नमन करें घर से, जैसे मैंने बताया बस वैसे करें। माँ बाबा से विनती करें, माँ बाबा से कनेक्ट करने की कोशिश करें, माँ बाबा से बातें करें, माँ बाबा से अपनी सारी परेशानियाँ कहें। मैं सच बता रही हूँ, मैं माँ बाबा की वजह से ऐसी ऐसी परेशानियों से बाहर निकली हूँ कि मैं बस मुझे पता है माँ बाबा का क्या है क्या नहीं है, ठीक है? तो बस मैं आप लोगों को यही बोलूँगी, मेरे पास इतनी सारी चीज़ें हैं ना बताने को कि मैं बता सकती हूँ, लेकिन मेरे पास समय की इतनी ज़्यादा कमी रहती है ना कि मैं आप लोगों से ज़्यादा कनेक्ट नहीं कर पाती हूँ कि हाँ, नहीं तो मेरा इतना मन करता है कि मैं चीख चीख के बताऊँ सबको, भाई मत करो ऐसे गलतियाँ मत करो, मतलब सिर्फ माँ बाबा हैं अब जो हैं, मत करो फालतू की चीज़ें, मत पड़ो किसी गलत पूजा पाठ में। माँ बाबा को आखिरी सहारा मान लो, यही नैया पार लगाने वाले हैं, यही सारी परेशानी को सॉल्यूशन है, ठीक है? तो अब आप लोग बिल्कुल परेशान मत हो और बिल्कुल अपना दिमाग चलाए बिना सिर्फ माँ बाबा की शरण में लग जाओ, माँ बाबा की सेवा में लग जाओ, माँ बाबा को याद करने में लग जाओ। आपका काम ना बने ना तो बस आप इस चैनल पर जितना गंदगी फैला सकते हो आप फैला देना, जितना बैड कमेंट्स कर सकते हो आप कर देना, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, बस।